हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका Suhana Ki Rasoi में। आज हम बनाएंगे इंस्टेंट मिक्स पैकेट से टेस्टी और लाजवाब इडली की रेसिपी। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और जालीदार इडली बनकर तैयार है। आप अपनी पसंद की पीनट कोकोनट चटनी या सांभर के साथ सर्व करें। तो वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखें। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल सब्सक्राइब करें। सबसे पहले यहाँ पर मैंने तलाटी का ये इडली मिक्स का पैकेट लिया हुआ है। ये 500 ग्राम का पैकेट है और इसके पीछे ये बनाने का तरीका भी लिखा हुआ है। इसका जो एम आर पी प्राइस है एक सौ चालीस रुपये है। तो पैकेट को कट कर लेंगे। इस पैकेट से हम आधा मिक्सर निकाल लेंगे इडली का। इस पैकेट का घोल बनाने के लिए मैं तीन सौ पचहत्तर एम एल पानी का यूज़ कर रही हूँ। अगर आप पूरा पैकेट का बना रहे हैं तो आप सात सौ पचास एम एल पानी ले लें और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते जाएंगे और घोल बनाकर तैयार कर लेंगे। फ्रेंड, आपको एक साथ पूरा पानी नहीं ऐड करना है, थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करें और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप जिस बर्तन में बना रहे हैं उस बर्तन में घी या तेल जो भी पसंद है आप इस तरह से इडली के स्टैंड में लगाकर तैयार कर लेंगे। इंस्टेंट मिक्स पैकेट से झटपट आसानी से कभी भी इडली बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो इस तरह से इडली स्टैंड में अच्छे से तेल लगा देंगे और बैटर को एक बार दोबारा अच्छे से चला लेंगे। इडली का ये बैटर जो हमने बनाया है आप देख सकते हैं, ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा ना पतला। तो इडली स्टैंड में यहाँ पर हम दो दो टेबल स्पून भर देंगे। बहुत ज़्यादा ऊपर तक इसे फिल ना करें, थोड़ी सी जगह खाली रखें क्योंकि इडली बनने के बाद फूलती है। तो इस तरह से हम इसे फिल कर देंगे। इसी तरह से सारे स्टैंड में फिल करके तैयार करेंगे। दूसरी तरफ इडली मेकर में यहाँ पर मैंने दो सौ एम एल पानी को गर्म करने के लिए रख दिया था। जब पानी गर्म होगा तब इसमें ये स्टैंड रख देंगे। हाई फ्लेम पर इडली को दस मिनट के लिए भाप में पका लेंगे। इसको हम इस तरह से ढककर कवर कर देंगे। फ्रेंड, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे हमारी रिक्वेस्ट है कि आप मेरा चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो को लाइक एंड शेयर भी करें। इडली को भाप में पकते हुए दस मिनट हो चुके हैं। एक चाकू की मदद से इस तरह से आप चेक कर सकते हैं। ये देखिए इडली काफी अच्छे से पक चुकी है और एकदम फूली फूली बनी हुई है। तो इडली के स्टैंड को निकाल के ठंडा कर लेंगे। जब इडली अच्छे से ठंडी हो जाएगी तब इसे हम बाहर निकाल लेंगे। बहुत ही कम टाइम पर ये देखिए एकदम फूली फूली इडली ये बनकर तैयार है। काफी आसानी से ये बाहर आ चुकी है। आप देख सकते हैं एकदम जालीदार ये बनी हुई है। तो इसी तरह से सारी इडली निकालकर हम एक प्लेट में सर्व कर लेंगे। इस इडली को बनाने में बहुत ही कम टाइम लगता है और बहुत ही आसानी से झटपट ये टेस्टी घर पर बन सकती है। आप इस इडली को पीनट कोकोनट चटनी या सांभर किसी के साथ भी सर्व करें, जो भी आपको पसंद है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगने वाली है, अंदर से बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और एकदम जालीदार ये बनकर तैयार हुई है। तो फ्रेंड, आप भी इस इडली को बनाएं और बनाकर इंजॉय करें। पर मेरे कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल मत भूलें कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।